नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों आज बात करेंगे अडानी स्टॉक्स के बारे में। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर बाय कर लें क्या, सर बाय कर लें क्या। फर्स्ट थिंग तो देखिएगा यहाँ पे कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, आपको रिसर्च प्योर दिया जाता है, फैक्ट दिया जाता है, तो खुद डिसीजन मेकिंग पावर रखिए। देखिएगा जब तक आप देखिएगा ये कॉन्सेप्ट बना लेंगे डिपेंडेंसी का, किसी के रिसर्च को समझना बहुत अच्छी बात है, लेकिन खुद का रिसर्च बिल्कुल भी ना करना ये गड़बड़ बात है। क्योंकि STOCK MARKET आपको पैसा तभी बना के देता है जब आपकी नॉलेज बढ़ती है। तो नॉलेज देखिएगा केवल बातों को सुनने से नहीं, उन्हें एक्सेप्ट करने से बढ़ती है। तो इसीलिए कहता हूं कि आपको आज जो मैंने एनालिसिस लाया हूं अडानी के स्टॉक से रिलेटेड, उसमें मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर बताना चाहता हूं कि ये चीजें होने वाली हैं और तब तक हो सकता है स्टेबिलिटी आ जाएगी स्टॉक में और स्टॉक में अप ट्रेंड भी देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले तो देखिएगा आपको पता है फाइनेंशियल रिजल्ट जो अभी तक नहीं आए, आपको क्या लगता है कि अगर कोई हिंडनबर्ग की रिपोर्ट दे देगा, कोई समथिंग कुछ प्रोवाइड कर देगा, तो क्या कॉर्पोरेट अर्निंग पे असर पड़ जाएगा, क्या इबिटा पे असर पड़ जाएगा, क्या आपके प्रॉफिट पे असर पड़ जाएगा? नो, क्योंकि ये ऑलरेडी देखिएगा आ चुके हैं, प्रोसेस में आ चुके हैं। तो लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट आने वाले हैं, 8 फरवरी को आने वाले। मैं सारी कंपनियों को नहीं ले रहा हूं, मैं दो दो कंपनियां करके कंसीडर कर रहा हूं। तो आपको पता है कि जब रिजल्ट आने वाले हैं और रिजल्ट बेहतर ही आएंगे, जिस तरीके से भी मैं आपको दिखाऊंगा कि रिजल्ट पहले कैसे आए हैं, तो आपको पता है ये एक ऐसे इवेंट होंगे जिसमें ये जो लोअर सर्किट लग रहे हैं, यानी कि ये जो लोअर सर्किट लग रहे हैं, इनमें थोड़ी राहत आपको देखने को मिलेगी। तो ये चीज बहुत ही इंटरेस्टिंग है। लेकिन मैं आपको बिजनेस मॉडल समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि लाइक ऐसी कोई चीज ही नहीं है कि यहां पे आप ऐसे बिजनेसेस को क्या दो, वैल्यू ना दो, ऐसी कोई चीज ही नहीं है। मतलब जो बिजनेस है वो कोर बिजनेस है, प्रॉफिटेबल बिजनेस है, ग्रोइंग बिजनेस है, तो मार्केट जितनी चाहे उसको वैल्यू दे सकता है, इसमें कोई खराबी नहीं है। तो अगर आप देखेंगे आज तो लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है। फिर मैं दूसरे स्टॉक की बात करूंगा, ये बहुत क्वालिटी स्टॉक है, बहुत मोनोपोली टाइप की देखिएगा एक कंपनी है ये, मोनोपोली तरीके की, और आप समझ सकते हो सारा लॉजिस्टिक सब कुछ देखिएगा डिपेंड करता है इन्हीं पर। और ये स्टॉक कितना हो गया, आधा हो चुका है, पूरा का पूरा आधा हो चुका है। ये one of the favourite stock हो चुका है इस समय इन पर्टिकुलर लेवल पे मेरे लिए। तो देखिएगा यहाँ पे 18% आपको देखने को मिल रहा है, 18% को आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिल रही है, ट्रेडिंग भी हो रही है। अभी रिजल्ट की डेट तो अनाउंस नहीं है, लेकिन आप ये मान सकते हैं कि हाँ 8 से 10 फरवरी के बीच में इनके भी रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि अडानी की जो कंपनियां होती हैं उनके रिजल्ट आसपास ही आते हैं, तो ये बड़ी बात है।
तो ऐसे में आपने देखा कि यहाँ दोनों कंपनियां पहले तो क्या है, प्रॉफिटेबल है। सेकेंड थिंग क्या है, ये एक ऐसा इवेंट हो सकता है जो अडानी जी के लिए, अडानी के स्टॉक्स के लिए पॉजिटिवली फेवरेबली देखिएगा रिएक्ट कर सकता है। क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि इसका बड़ा लॉजिक है। लॉजिक ये है कि इतनी बुराइयां देखने के बाद, जब इतनी बिकवाली देख लियो आपने, तो एक छोटी सी आशा की किरण, एक छोटी सी होप भी आपकी लाइफ में उजेला ला देती है। तो अगर आप देखेंगे डेढ़ लाख करोड़ से एक लाख करोड़ पे आ चुके हैं, और अगर आप देखेंगे तो स्टॉक भी देखिएगा क्या हो चुका है, आधे दाम पे आ चुका है। देखिएगा क्या हो चुका है, आधे दाम पे आ चुका है। मैं बात कर रहा हूं अडानी पोर्ट की, फेयर वैल्यूएशन है, और अगर आप देखेंगे चुपचाप पैसा बना के देते हैं। और पोर्ट के बिजनेस में आप, मैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ना, काइंड ऑफ सत्तर परसेंट पोर्ट देखिएगा इन्हीं पास है। अब आप देख लो कंपनियां ही नहीं है, तो आप ये बताओ, और जो दूसरी कंपनी भी है, जो कॉम्पिटिटर भी है, वो भी देखिएगा आपको महंगा मिल रहा है, आपको इकतीस के पी मल्टीपल मिल रहा है या अठारह के पी मल्टीपल मिल रहा है। तो जब ये चीज़ें क्या सही नहीं होंगी, क्या ये क्लैरिफिकेशन नहीं आएंगे, क्या इस न्यूज़ का असर नहीं कम पड़ेगा? सब पड़ेगा। तो जब पड़ेगा तो आपको नहीं लगता कि ये स्टॉक सारे रिबाउंड करेंगे? भले ये दो सौ रुपये पे चले जाएं, भले ये तीन सौ रुपये पे चले जाएं, डजेंट मैटर, क्योंकि कंपनी का बिजनेस सॉलिड है। आप देखिए, ये देखिए कंपनी के प्रॉफिट हैं, ये ये लास्ट प्रॉफिट की ग्रोथ है, देखिएगा ग्यारह सौ करोड़ से सत्रह सौ करोड़ पे पहुंचे जा रहे हैं। तो कंपनी प्रॉफिटेबल स्टैंड है अपना। ये नहीं है कि आप, आ, आपको मार्केट बिना फिजूल का वैल्यू दे दे रहा है, ऐसा नहीं है। आपने कुछ काम किए हैं और आपके काम आपकी बैलेंस शीट में दिख रहे हैं कि आपने ये पर्टिकुलर अगर आप देखेंगे क्वार्टर तो चालीस परसेंट का मार्जिन बढ़ा दिया, चालीस परसेंट के प्रॉफिट बढ़ा दिए, नेट प्रॉफिट में ग्रोथ कर दी। तो ये बड़ी बात है, अपने आप में बड़ी बात है। तो ये चीज़ समझने वाली है। फिर अगर आप बात करेंगे क्या बिजनेस है, economic zone, Adani port, business development, operation, maintenance, infra, ये आप देखिए तो आप अडानी जी का बिजनेस मॉडल तो समझने की कोशिश करिए कि ये स्टॉक गिर भले रहे हैं लेकिन ये रिबाउंड भी जल्दी करेंगे जैसे इनके रिजल्ट अच्छे आते हैं, जैसे रिजल्ट अच्छे आएंगे। दूसरा अडानी पावर, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये स्टॉक अभी गिरेगा नहीं, ये अभी गिरेगा, but the thing is thermal की देखिएगा largest private thermal power producer in India, largest, आपको वर्ड क्या सुनाई दे रहा है, लार्जेस्ट, तो आप समझ सकते हैं। और फिर इनके बैलेंस शीट पे आइए कि पिछले दो क्वार्टर तो इन्होंने शॉक कर दिया था, चार हज़ार पाँच हज़ार करोड़ के तक के प्रॉफिट है इनके। और फिर देखिएगा लास्ट क्वार्टर में भी जो कंपनी माइनस में थी वो देखिएगा प्लस में आके इस तरीके के प्रॉफिट दे रही है, तो प्रॉफिटेबल कंपनी है। और आप देखेंगे प्रमोटर शेयर होल्डिंग भी बहुत बढ़िया है। फिर अगर आप देखेंगे आप ऐसे स्टॉक को आप ये सोच रहे हो जो आधे के दाम पे मिल रहा है आपको, और पोर्ट का बिजनेस है, कहीं भी बैलेंस शीट में दिक्कत नहीं है, तो वो उससे आप होप कब करोगे कि वो कब रिबाउंड करेगा, कब वो थोड़ा सा प्रोग्रेस में आएगा, जब उसके रिजल्ट आने वाले होंगे। तो आठ से दस फरवरी के बाद से देखिएगा अडानी के शेयर्स में हो सकता है थोड़ी राहत देखने को मिले और बहुत सारे शेयर्स आपको रिबाउंड होते हुए देखने को मिले। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.